नमस्कार मित्रों, आप सभी का फिर से हमारे YouTube channel Babu electric technical में आप सभी का स्वागत है। तो दोस्तों, आज की इस video में मैं बात करने वाला हूं, जैसा आपको टाइटल और थंबनेल के माध्यम से समझ में आ रहा होगा। हाँ दोस्तों, आज की इस video में मैं बताने वाला हूं कि कौन सी MCB कहां लगाते हैं। MCB होती है, आपको चित्र के माध्यम से समझ में आ रहा होगा, ऐसी MCB होती है जो मकान में लगाई जाती है, आइसोलेटर के साथ साथ में बहुत सारी MCB लगाई जाती है। तो कौन सी MCB कहाँ लगाते हैं, इनका क्या क्या काम है, कैसे काम करती है, वो चीज़ आज की इस video में बताने वाला हूँ। तो जो भी मित्र हमारे यूट्यूब चैनल पर पहली बार है, यूट्यूब चैनल से जुड़ने के लिए यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब करें, video को लाइक करें और ज़्यादा से ज़्यादा इस video को अपने मित्रों के साथ शेयर ज़रूर करें। तो चलिए दोस्तों, video को करते हैं स्टार्ट। ये पाँच प्रकार की जो MCB है वो होती हैं, जिसमें मैं आपको बता दूँ, जो D type की जो MCB होती है, जो D type की जो MCB होती है, ये वाली जो MCB होती है, इनको है वो घर में नहीं लगाना चाहिए। जो कभी भी आप देखना MCB में लिखा होता है B six C ten D five K ग्यारह, जो भी है जो नंबर आते हैं और आगे ये कोड आता है, जिसमें दोस्तों जो D type का है आप कभी भी देख लेना, D type की घर में नहीं लगी होती है, ज़्यादातर B C K Z type की लगी होती है। जिसमें मैं आपको बता दूं, D type की MCB को घर में नहीं लगानी चाहिए, क्योंकि दोस्तों ये जो D type की होती है वो हाई रेंज में होती है। हाई रेंज का मतलब होता है हाई पावर की होती है, और हाई पावर की जो काम आती है वो जैसे वेल्डिंग, वेल्डिंग की जो मशीन होती है, एक्सरे की जो मशीन होती है जो हाई पावर यूज करती है, उनमें जो D type की जो MCB है वो लगाते हैं। अगर दोस्तों D type की आप घर में लगाओगे तो ये होती है हाई पावर की, और ये जो होती है कम पावर की होती है। हाई पावर की होती होने के बाद ये ट्रिप नहीं होगी। जो MCB का काम होता है ट्रिप होना, ज़्यादा लाइट आने पर ट्रिप हो जाती है, करंट वरंट आने पर भी ट्रिप हो जाती है। लेकिन D type की क्या होती है, हाई पावर की होती है, तो ये क्या होता है कि ज़्यादा करंट मिलने पर ये ट्रिप नहीं होगी और कम करंट पर भी ट्रिप नहीं होगी। तो दोस्तों अब बात करते हैं b type की MCB क्या काम करती है। तो आपको बता दूं, b type की कभी आप MCB देखना, उसमें दोस्तों कुछ नंबर होंगे, बी लिखा होगा, कुछ नंबर होगा, जैसे टेन सिक्स पाँच जो भी होता है। तो ये टेन क्या होता है, आपके मन में सवाल आया होगा कि टेन क्या होता है, तो मैं आपको बता दूं टेन होता है एम्पियर। धारा बताता है ये कि ये दस एम्पियर की धारा इसमें बह रही है। अब दोस्तों आपको बता दूं कि यदि यह जो MCB है यह दस एम्पियर से ज़्यादा का लोड ले रही है, जैसे MCB होती है इसमें दस से दस एम्पियर से ज़्यादा का लोड बह रहा है, मतलब करंट प्रवाहित कर रहा है, हो रहा है, तो ये क्या होगा, जो b type की MCB है तीन से पाँच गुना, तीन से पाँच गुना का लोड ले रही होगी।
का लोड उस टाइम ले रही होगी। तो इसमें आपको क्या होगा कि 10 एम्पियर की ये MCB है, इससे ज़्यादा तीन से पाँच गुना का लोड ले रही है, तो ये हो जाएगा तीस से पचास एम्पियर, तीस से पचास एम्पियर का जो ये है वो करंट लेगी, मतलब लोड लेगी। तो ये क्या होगा, ये जो MCB है b type की, ये ज़ीरो पॉइंट ज़ीरो चार सेकंड से लेकर तेरह सेकंड के बीच में, ज़ीरो पॉइंट ज़ीरो चार सेकंड से लेकर तेरह सेकंड के बीच में ट्रिप हो जाएगी। दस बी दस का मतलब होता है कि दस एम्पियर तक लोड अगर इसमें आ रहा है, करंट बह रहा है, तो ये ट्रिप नहीं होगी। लेकिन इससे ज़्यादा तीन से पाँच गुना का लोड अगर मिल रहा है इसे, तो ये तुरंत ट्रिप हो जाएगी। तभी तो जो करंट आता है या ज़्यादा लोड आता है, ज़्यादा लाइट आती है मकान में, तो ये जो MCB है वह ट्रिप हो जाती है। वह ज़ीरो पॉइंट ज़ीरो चार सेकेंड से लेकर तेरह सेकेंड के बीच में ट्रिप हो जाएगी। तो दोस्तों अब बात करते हैं जो c type की MCB क्या काम करती है, कैसे ट्रिप करती है, वो मैं आपको बताने वाला हूं, तो वीडियो पर बने रहना। अब दोस्तों बात करते हैं c type की MCB क्या काम करती है। तो जो c type की जो MCB है, ये वाली c type की MCB है, इसको दोस्तों मोटर के लिए बनाई गई है। यह वाली जो MCB है, ये जो मोटर होती है, आपको चित्र के माध्यम से समझ में आ रहा होगा कि मोटर के लिए बनाई गई है। जब भी मोटर के लिए MCB आप की बोलोगे तो c type की ही बोलोगे, मतलब मोटर के लिए फिक्स है कि c type की MCB लगाई जाएगी। यदि कभी b type की MCB नहीं मिलती है, यदि मान लो कि b type की कभी MCB आपको नहीं मिल रही दुकान में, मार्केट में, तो आप c type की भी MCB लगा सकते हो। जैसे मान लो दोस्तों c type की MCB है, जिसमें जो टेन है आपको बता दिया था मैंने, एम्पियर होता है ये। अब आपको बता दो c type की जो MCB है वो पाँच से दस गुना लोड ले रही है, पाँच से दस गुना लोड ले रही है। तो ये क्या होगा, पाँच से दस गुना लोड लेगी, टेन, टेन एम्पियर तो इसमें पहले से ही है, तो ये हो जाएगा पचास से सौ एम्पियर का लोड, पचास से सौ एम्पियर का जो लोड है वो आ जाएगा। तो ये क्या होगा, जो सी वाली जो MCB है c type की, वो ज़ीरो पॉइंट ज़ीरो चार सेकंड से लेकर पाँच सेकंड के बीच ट्रिप हो जाएगी। जो c type की MCB है वो ज़ीरो पॉइंट ज़ीरो चार सेकंड से लेकर पाँच सेकंड के बीच जो है वो ट्रिप हो जाएगी। मतलब टेन एम्पियर जो अक्षर होते हैं यहाँ पर अंक लिखे होते हैं, इससे ज़्यादा अगर लोड मिल रहा है तो ये MCB ट्रिप होगी। b type की बता दी, c type की बता दी मैंने, जिसमें टेन लिख रहा है, टेन से ऊपर, दस से ऊपर लोड मिलेगा तो ये ट्रिप होगी। और इसका टाइम फिक्स होता है ज़ीरो पॉइंट ज़ीरो चार सेकंड से पाँच सेकंड के बीच में ट्रिप हो जाएगी। जब भी तो दोस्तों करंट लगने पर या ज़्यादा लोड आने पर MCB तुरंत ट्रिप हो जाती है, कभी आपने देखा होगा। अब दोस्तों बात करते हैं D type की MCB के बारे में। वैसे तो बात कर ली, लेकिन और जो बारीकी से बात कर लेते हैं हम।
अब दोस्तों बात कर लेते हैं D type की MCB. जो D type की MCB के बारे में बताया था कि ये हाई पावर की होती है और इसे घर में नहीं लगाते हैं, क्योंकि दोस्तों ये एक्सरे की मशीन, एक्सरे की मशीन और वेल्डिंग के लिए यूज की जाती है, हाई पावर के लिए यूज की जाती है। अब दोस्तों बात करते हैं जो D type की जो MCB है, मान लो इसके आगे अक्सर होता है तो ये टेन होता है एम्पियर, धारा बहती है कि टेन एम्पियर का इसमें लोड बह रहा है, मतलब धारा बह रही है। तो दोस्तों जब 10 से 20 गुना, 10 से 20 गुना इसमें करंट बहेगा तो ये क्या होगा, 100 से 200 एम्पियर तक का लोड लेगी, 100 से 200 एम्पियर का लोड लेगी। तो ये क्या होगा, कितने टाइम में ट्रिप हो जाएगी, तो ये हो जाएगी ज़ीरो पॉइंट ज़ीरो चार सेकंड से लेकर तीन सेकंड के बीच में ये लोड हो जाएगी। जितना ज़्यादा लोड इसमें करंट होगा उतना ही जल्दी ट्रिप होगी, कम समय में ट्रिप होगी। तो दोस्तों आपको दिख रहा होगा 100 से 200 गुना, मतलब 10 से 20 गुना इसमें लोड बह रहा है, 10 एम्पियर पहले ही है, तो इसको आप मल्टीप्लाई करोगे तो 100 से 200 गुना एम्पियर की धारा लोड इसमें बहेगा, तो ये इस टाइम में ट्रिप हो जाएगी। तो दोस्तों D type के बारे में मैंने आपको बताया था घर में नहीं लगाती, लगाई जाती है, b type की और c type की ज़्यादा लगाई जाती है। अब दोस्तों बात कर लेते हैं K type की और z type की। तो दोस्तों अब बात कर लेते हैं K type और z type की। इन दोनों को मैं यहाँ बना लेता हूँ, ये K type हो गया, ये z type हो गया। तो ये दोनों जो MCB होती है वो सेंसिटिव होती है, बहुत ज़्यादा सेंसिटिव होती है। तो आपको बता दूं मैं, जिसके बारे में आपको बता दूं कि जो K type की MCB है इसमें यदि 8 से 10 गुना जो रेटिंग में करंट बहता है, मतलब करंट निकलता है, K type की जो MCB है इसमें 8 से 10 गुना, कितना, 8 से 10 गुना करंट प्रवाहित हो रहा है, मतलब निकल रहा है, तो ये क्या होगा, यह एक करंट बहता है 8 से 10 गुना, तो ये क्या होगा, एक मिली सेकंड में, एक मिली सेकंड में ही ट्रिप हो जाएगी। मतलब ये इतनी सेंसिटिव होती है, बहुत जल्दी ये ट्रिप हो जाती है। 8 से 10 गुना लोड मिलते ही, करंट मिलते ही यह एक मिली सेकंड में ही ट्रिप हो जाती है। और जो z type की होती है, जो z type की होती है वो हाई सेंसिटिव होती है, मतलब हाई, मतलब बहुत जल्दी ट्रिप होने वाली जो MCB है वो z type की है। ये हाई सेंसिटिव MCB होती है। यदि इस MCB से 2 से 3 गुना करंट ही निकलता है, मतलब Z में यदि 2 से 3 गुना करंट निकल रहा है तो ये क्या होगा, MCB होती है वो एक मिली सेकेंड में ट्रिप हो जाएगी। यदि z type की MCB में दो से तीन गुना करंट बह रहा है तो यह एक मिली सेकेंड में ही ट्रिप हो जाती है। इसलिए इन दोनों MCB का उपयोग घरों व मोटर के लिए नहीं किया जाता। जो ये के और z type, K type और z type का उपयोग घरों में नहीं किया जाता, घरों में नहीं किया जाता, मोटर के लिए नहीं किया जाता, क्योंकि ये दोनों जो MCB है वो बहुत ज़्यादा सेंसिटिव होती है, जल्दी ट्रिप हो जाती है, इसलिए इनको घर में नहीं लगाते हैं। तो दोस्तों आज की video में मैंने बताया कि b type की जो कौन सी MCB कहाँ लगाते हैं, b type की बताई मैंने, c type की बताई, D type की बताई, K type की बताई और z type की मैंने MCB के बारे में बताया कि b type की क्या काम का करती है, c type की क्या काम करती है, D type की क्या काम करती है, K type की क्या काम करती है और z type की क्या काम करती है, पूरी आपको डिटेल बताई मैंने। तो दोस्तों आज की video कैसी लगी, उम्मीद करता हूँ अच्छी लगी होगी। तो चैनल से जुड़ने के लिए चैनल को सब्सक्राइब करें, video को लाइक करें और ज़्यादा से ज़्यादा इस video को अपने मित्रों के साथ शेयर ज़रूर करें। तो चलिए दोस्तों आज के लिए बस इतना ही, अगली video में मिलेंगे एक नए टॉपिक लेके, तब तक के लिए आपका धन्यवाद।